मेरे सेयान वारियर्स आपके फेस की हर एक प्राबलम को रिमूव करके आप अपने लुक्स के बिल्कुल फुल पोटेंशल पे कैसे पहुँच सकते हो ताकि आपका भी बिल्कुल मॉडल्स जैसे सिमेट्रिकल हैंड सम फेस बन पाए उसकी एक 101% वर्किंग जबरदस्त वीड तो basically models की तरह दिखने के लिए majorly 5 facial factors responsible होते हैं सबसे पहला factor है hairstyle जनरली आपकी hairstyle लोग सबसे पहले notice करते हैं तो एक stylish hairstyle रखना आपके लिए mandatory है अब mainly जो hairstyle हमारे face पे best suit करती है वो दिखने में cool और हमारे face shape के हिसाब से होनी चीए secondly हमारे hair type कैसा है कर ली है या straight है और thirdly हमार special facial features जैसे कि कई लोगों के बड़े कान होते हैं बड़ी नाक होती है बड़े lips होते हैं etc इन तीनों factors पर depend करती हैं अब अगर आपके face पे ऐसे कोई special facial features नहीं है तो आप पहले दो points को follow करते वे ये तीन cool और trendy hair styles जो mostly हर face shape पे चली जाएंगी इन्हें रख सकते हो stylish दिखने के but specially उन लोगों के लिए जिनके ऐसे special facial features हैं उनकी एक एक करके बात करें तो अगर आपका big forehead है तो आप massive fringe hairstyle रखना big ears वाले अपने बाल sides में से छोटे मत कराना और top पे volume वाली quiff या फिर pompadour hairstyle रखना सेलकी बाल वाले side part with fade करा सकते हैं big और pointed nose वाले बंदे high volume वाली hairstyle ही prefer करना perfect hairstyle के बात second factor skincare और unwanted facial hairs की बात करें तो skincare के लिए basic skincare routine mandatory है सब के लिए जिसमें दो बार आप face wash करोगे skin type के हिसाब से और दूप में जाने से पहले sunscreen लगाओगे 365 days but अगर आपके face पे pimples आपकी uneven skin tone या फ solutions बता देता हूँ तो mainly pimples को ठीक करने के लिए आप दो type के solutions follow कर सकते हो एक है home remedies वाला और दूसरा है creams वाला इन दोनों ही solutions के अपने pros and cons हैं सबसे पहले हम home remedy वाले solution की बात करें इसके लिए लेना है आपको 2 चमच honey, 1 4th चमच powdered दालचीनी प्लस half चमच हल्दी इसे आप हफ प्रॉपर्टी है जो आपकी skin को heal करती है लगाने के 15 मिनिट बाद इसको अच्छे से दो लेना ये home remedy वाला solution बिल्कुल safe है बट इसका effect दिखने में आपको थोड़े months लगेंगे second यानि कि pimple creams वाले solution की बाद करें तो ऐसी pimple creams जिनके ingredients में benzoil peroxide, retinols या फिर कोई भी antibiotic creams ये सब pimples के लिए best रहती हैं और काफी जल्दी results भी देती हैं बट ये creams आपको specially doctor की recommendation के बाद ही लेनी है doctors की suggestion के बिना youtubers की बातों में आके, please ये creams खुच से use करने मत लग जाना second problem यानि कि uneven skin tone की बात करें तो इसके लिए कोई भी renowned company का vitamin C serum ये आप daily basis पे use करने लग जाओ अपने skin के routine के साथ serum basically आपके skin के pores के अंदर जाके, काफी अच्छे से आपके skin pigmentation और uneven skin tone को सही कर देगा बट इसको भी थोड़े months तक daily basis पे apply करना thirdly हम blackheads slash whiteheads के solution के बात करें तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक towel लेना है और उसको गरम पानी के bowl में dip करके उसका excess water हटा के उसे अपने नाक पे रखना है थोड़ी देर इस गरम towel की वज़े से आपके pores थोड़े soften हो जाएंगे उसके बाद आपको एक चमच चाय पत्ती one fourth चमच हल्दी और आधे कटेवे नीबू के few drops इसमें mix करके इस mixture को नीबू के top पे लगा के अपनी nose पे use करना है आपकी sensitive skin है तो आप नीबू के जगे धही भी use कर सकते हैं ये आपके लिए एक natural scrub की तरह काम करेगा और blackheads को remove करने में मदद करेगा इस particular method को use करने के बाद भी आपके blackheads नहीं जा रहे हैं तो आप market से 30-40 रुपे का blackhead extractor खरीच सकते हैं home remedy को करने के just बाद ही extractor को अपनी skin पे अच्छे से use करके अपने blackheads को remove कर लेना अब हम face के उपर सारे unwanted hair की बात करें तो आप अपने eyebrows के बीच के बाल tweezers से हटाएं आपके ear और nose से निकलते वे बाल भी regular basis पे trim out करें और जो छोटे-छोटे बाल आपके forehead और cheeks पे हैं उन्हें भी trimmer से remove कर देना number third factor है lips and teeth आपके lips अगर फट रहे हैं या काले हो रहे हैं तो उसके लिए सबसे पहले तो bad habits को stop करो इसके साथ कोई भी एक अच्छा lip balm आप अपने lips पे use कर सकते हो ये आपके lips को protect and hydrate करेगा teeth care की बात करें तो अगर आपके teeth yellow हो रहे हैं उन्हें वापिस से white बनाने के लिए brush करते time अपने toothpaste के साथ थोड़ी सी quantity में baking soda अपने paste के साथ mix कर देना ये process पूरे हफते में आप बस दो या तीन दिन use करना और जब आपको results दिखने लग जाएं तो baking soda का use stop कर देना जहां तक बात करें आपके दांत अगर टेड़े मेड़े या फिर आपके दांतों के बीच में gaps हैं तो in cases में भी आप again dentist को consult करें और youtubers के चक्कर में मत पड़ें फूर्थ factor है diet and exercise ये भी major factors हैं आपके face के fat और skin quality को determine करने के लिए simply आप हर एक meal से पहले salads खाना start करें salt और sugar की intake control करें और किसी भी form की cardio exercise जैसे running, swimming, cycling etc at least ये अपने daily routine में add करें इससे आपके face के साथ साथ आपकी physique भी अच्छी हो जाएगी और फिर आप हमारी best in the world style cn t-shirts में जबरदस्त लगोगे style cn t-shirts का पहला stock आप सबने out of stock करा दिया है प्लस आपके जबरदस्त feedback की वज़े से तो दिल ही खुश हो गया यार तो इसलिए हमने specially आपके लिए इस new stock में हमारी tino t-shirts के उपर maximum 200 rupees का off रखा है प्लस आप हमारी website से tino में से जो भी t-shirt मंगाऊगे हम आपको हर एक order पे accessories absolutely free देंगे हर t-shirt के साथ ये accessories literally amazon में 300-300 की विकरी हैं तो जल्दी से description में दिये वे style cn clothing के website link पे click करो और literally best in the world quality की t-shirt घर लाओ finally video की bonus tip की jawline enhancing tip के लिए आपने face पे jawline clearly visible करवाने के लिए सबसे पहले तो आपके face पे जो भी थोड़ा बहुत fat है आपको उसको remove करना पड़ेगा उसके लिए जैसा मैंने आपको बताया rose cardio exercises करो secondly आप beards की help से भी jawline को अच्छा दिखा सकते हैं आपकी full beard आती है तो आप ऐसी beard रखना जो front की side से थोड़ी थिकर हो और sides से हलकिसी छोटी length की हो plus beard की line आपके jawline के parallel हो आपकी अगर patchy beard आती है तो आप goty type beard style रख सकते हैं भी आपकी jawline को enhanced दिखाएगा third और सबसे important factor आप mewing technique का use कर सकते हो mewing technique के लिए आपको अपनी tongue को थोड़ा pressure लगाते हुए mouth के उपर वाले portion पे press करना है और अपना move बंद कर लेना है इससे आपको अपनी jawline पे थोड़ा pressure feel होगा और इसे रोज थोड़े थोड़े minutes तक करने के बाद कुछ months में आपको results मिलने start हो जाएंगे